नमस्कार, ABOUT INDIA Channel में मैं अनिल केसरी आपका स्वागत करता हूँ। ABOUT INDIA Channel का वास्तविक उद्देश्य भारत की संस्कृति, भारत के विरासत आदि से आज की युवा पीढ़ी को परिचय कराना है और उसके तर्क और विज्ञान के दृष्टिकोण से। हम लोग इसी श्रृंखला के अंतर्गत आज एक छोटी सी श्रृंखला लेकर आए हैं जिसमें इस्लाम धर्म के अंदर एक 786 की संकल्पना है और अक्सर आप जो है वह चर्चा जो है वह देखते आए होंगे। फिल्मों में भी जो है वह billa number 786 जो है वह हमेशा से प्रसिद्ध रहा है और इसके अलावा 786 जो है का अंक जो है वह भारत के समाज में काफ़ी जो है वह पवित्र जो है वह माना जा गया है और माना जाता भी है। अब 786 जो है वह है क्या, हम लोग इसको जो है वह जानने का प्रयास करते हैं कि आखिर है क्या। तो 786 है क्या? तो देखिए, भारतीय उपमहाद्वीप में न्यूमरोलॉजी, न्यूमरोलॉजी का मतलब है अंक ज्योतिष का महत्व जो है वो प्राचीन काल से रहा है और ये पूरे के पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में जो है वो प्राचीन काल से ही जो है वह रहा है और प्रत्येक अंक का विशेष महत्व जो है वह होता है और उसके आधार पर ज्योतिषी गणना जो है वह की जाती है, जो न्यूमरोलॉजी जो है वह के अंतर्गत होता है। ठीक इसी प्रकार इस्लाम में जो है वह संख्या 786 का विशेष महत्व जो है वह होता है और 786 का इस्लाम में जो है वह अर्थ जो लिया गया है वह है बिस्मिल्लाह उर रहमान ए रहीम और इसका जो अर्थ होता है वह अर्थ जो है वह ये होता है कि अल्लाह बहुत दयालु हैं और रहम दिल है। निश्चित है कि अल्लाह अगर ईश्वर हैं तो ईश्वर जो है वह दयालु होते ही हैं और ईश्वर जो है वह अल्लाह है तो दयालु होंगे ही। तो 786 जो है और 786 का जो मह-, महत्व है वह इस्लाम में दक्षिण एशिया में देखा जाता है। अब ध्यान से देखिए, यानी पूरे इस्लामिक जगत में 786 का महत्व नहीं है, बल्कि केवल दक्षिण एशिया के क्षेत्र में ही 786 का महत्व है। यानी आप जैसे मिस्र भी एक इस्लामिक कंट्री है, इंडोनेशिया भी एक इस्लामिक कंट्री है, लेकिन वहाँ पर आप 786 के बारे में पूछिए तो 786 के बारे में वहाँ पर कोई जो है वह महत्व नहीं है। अरब के देशों में 786 के बारे में कोई महत्व नहीं है, यानी अरब के मुसलमान जो है वह 786 के महत्व को नहीं जानते हैं, तुर्की के मुसलमान 786 के महत्व को नहीं जानते हैं। यह मूलतः दक्षिण एशिया में ही जो है वह प्रसिद्ध है और दक्षिण एशिया में 786 और मुख्यतः कहाँ, भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश में। ठीक है, तो दरअसल बिस्मिल्लाह यानी अल्लाह, बिस्मिल्लाह के स्थान पर 786 लिखने की परंपरा देखा जाए तो आज है, लेकिन मोहम्मद साहब के काल में नहीं थी।
आज तो मौजूद है, लेकिन मोहम्मद साहब के काल में जो है वह यह मौजूद नहीं थी। कोई भी जो है वह इसका एक भी स्रोत जो है वह इसका पुष्टि नहीं करता है। तो ये निश्चित है कि बाद में जो है वह इस्लाम धर्म से जुड़ा और वो भी केवल दक्षिण एशिया के क्षेत्र में जुड़ा। तो दक्षिण एशिया में जो है वर्तमान समय में इस नंबर को बहुत पवित्र माना जाता है और इस्लाम धर्म के लोग हैं वो 786 नंबर की गाड़ी रखना चाहेंगे, 786 नंबर का फ़ोन नंबर जो है पीछे में जो लगा हुआ 786 है वो जो है वह लेना चाहेंगे। यानी ये जो है वह 786 को जो है वह पवित्र माना जाता है, इसलिए वो 786 के प्रति जो है वह इतना वो अपनी आस्था रखते हैं। यही कारण है कि इस्लाम मानने वाले लोग अपने मकान का, व्यवसाय का, क्षेत्र का, दुकानों का, गाड़ी का और फ़ोन का सभी जो है वह 786 जो है वह लिखते हैं या 786 रखना पसंद करते हैं। हालांकि कुछ इस्लामिक जो है वह धर्मगुरु का मानना है कि 786 लिखना एक रियाजी जो है वह जबान है, यानी एक रियाजी जबान है। रियाजी जबान का मतलब है कि आम बोलचाल की भाषा के रूप में है और यह गुनाह भी नहीं है, परंतु सुन्नत इसकी इजाजत नहीं देता है। यानी कुछ इस्लामिक धर्मगुरु मानते हैं कि सुन्नत इजाजत नहीं देता है। अब क्यों सुन्नत इजाजत नहीं देता है, तो उनका तर्क समझिए। उनका तर्क है, उनका मानना है कि अल्लाह के नाम लिखने में कोई कंजूसी नहीं करनी चाहिए। यानी हमने बिस्मिल्लाह की जगह पर 786 लिखा, तो उनका कहना है कि अल्लाह का जब नाम हम लिख रहे हैं तो उसमें कोई कंजूसी क्यों करें, बल्कि दरअसल पूरे अदब के साथ जो है वो अल्लाह का नाम जो है वह लिखा जाना चाहिए, यानी बिस्मिल्लाह लिखा जाना चाहिए, 786 नहीं लिखा जाना चाहिए। ये जो है वह उनका तर्क है। हालांकि 786 उसके बाद भी भारतीय जो है उपमहाद्वीप में काफ़ी प्रसिद्ध जो है वह है और 786 इस्लाम धर्म के अंदर जो है वह एक बड़ा ही पवित्र नंबर माना जाता है। मैं अनिल केसरी आप सभी का धन्यवाद करता हूं। जय हिंद।